पाकिस्तान को हथियार की नई खेड, समंदर में चीन, पाकिस्तान का नया अट्डा, ड्रैगन की मन्शा पर हिंदोस्तान ने फेरा पानी, चीन की चालबाजी पकड़ी गए पाकिस्तान की ठाली में रोटी नहीं है, सिर्फ परकर्ज का बोज बोरे की तरह लदा है, देश पाई पाई के लिए मोताज है प्रधान मंतरी शाबाज शरीफ कटोरा लेकर कभी इस देश से, कभी उस देश से, कभी इस संस्था से, कभी उस संस्था से फर्याद करते हैं कि मदद मिल जाए लेकिन जब बात हत्यार खरीद कियाती है, तो पाकिस्तान घर भूँक कर भी तमाशा खड़ा करने में जुट जाता है नया नमूना दिखा है चीन में चीन में पाकिस्तानी नौसेना के लिए बनाई जाने वाली पहली हंगोर क्लास पंडुब्बी को लॉंच कर दिया है इस लॉंचिंग सेरिमनी का आयोजन चीन के वोचांग शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के शुआंग लिव बेस पर किया गया इस समारो में पाकिस्तानी नौसेना प्रमुख एड्मिरल नवीद अश्रफ ने हिस्सा लिया ये डेवलप्मेंट पाकिस्तान और चीन के बीच हुए एक समझोते के तैट हुआ है जिसमें बीजिंग ने इसलामाबाद को आठ अध्यादुनिक उननत पंडुबिया देने पर सहमती जताई है पाकिस्तान की नेवी ताकत चीन क्यों बढ़ा रहा है ये समझना कोई रॉकेट साइंस नहीं है पाकिस्तान को चीन के हर मदद के पीछे मकसद कलियर होता है इंदुस्तान के खिलाप मूर्शाबंदी वर्षों से चीन यही करता आया है पाकिस्तान इस हालात में नहीं है कि वो पंडुबवी तो दूर स्वच्छ पानी भी अपनी आवाम को मुहया करापा है लेकिन चीन दे रहा है तो पाकिस्तान पंडुब्बी लेकर इतरा रहा है इस पंडुब्बी की डीटेल आपको आगे दिखाएंगे उसके पहले इस पंडुब्बी वाले समझोते को विस्तार में लेख लीजी कुल आठ पंडुबियों में से चार का निर्मान चीन में होगा बाकी चार का निर्मान पाकिस्तान के कराची शिप्यार्ड एंड इंजिनरिंग वर्क्स में किया जा रहा है पंडुबी लॉंच के मौके पर पाकिस्तान के नौसेना प्रमॉक एड्मिरल नवीद अश्रफ ने जो कहा उसे आपको भी जरूर सुनना चाहिए हंगोर क्लास, SM परियोजना पाकिस्तान चीन मित्रता में एक नया आयाम जोड़ेगी और दोनों देशों के बीच मजबूत सैनिसायोग को प्रदर्शित करेगी पाकिस्तान के चीन के साथ घनिष्ट सैनिक संबंध हैं दोनों देशों ने 2018 में चार मल्टी परपस युद्वपोतों के लिए अनुबंध पर दस्थकत किये थे पहला और दूसरा जहाज PNS तुक्रिल और PNS तैमूर 2022 में पाकिस्तानी बेड़े में शामिल हुए असल में ये चीन है जिसके दम पर पाकिस्तान हिंदुस्तान के खिलाफ कूदता है चीन के लिए पाकिस्तान भो मोहरा है जिसका इस्तिमाल वो जब जाहे करता रहा है पाकिस्तान के आर्थिक हालात को समालने में चीन से भारी मात्रा में मदद मिलती है लेकिन इसकी डीटेल आगे अभी तो कहानी चीन की उस नई पंडुबी की जिसे पाकर पाकिस्तान चहक रहा है हंगोर क्लास पंडुबी कई तरह के मिशन को अंजाम दे सकती है हंगोर क्लास सबमरीन कई दिनों तक पानी के अंदर छीपी रह सकती है इसमें कई तरह के अत्यादुनी खत्यार और सेंसर लगे हैं जो खत्रों का सामना करने में सक्षम है बताया जा रहा है कि ये पंडुबी 76 मीटर लंबी होगी ये अनुमान लगा गया है कि हंगोर क्लास में 6-533 मीटर टारपीडो ट्यूब होंगे युआन क्लास के हत्यारों के समान हंगोर क्लास पंडुबियां है हैविवेड टारपीडो और एंटी शिप मिसाल दोनों को लॉंच करने में सक्षम होंगे अनकि पाकिस्तान ने इस सबमरीन के बारे में ज्यादा तर जानकारी को सीक्रेट रखा है हिंद महासागर में फुफकार रहे चीन और पाकिस्तान की ये पंडुबिय भारत के लिए बड़ा खत्रा मानी जा रही है इस से पहले चीन और पाकिस्तान ने 2022 में हंगोर क्लास की पहली पंडुबिय का निर्मान शुरू किया था जो अब काफी अडवांस तर पर पहुँच गई है कहा तो यहां तक जा रहा है कि आठ पंडुबियों में पाकिस्तान द्वारा विक्सित परमाणू हमला करने में सक्षम बाबर 3 पंडुबि प्रक्षेपित क्रूज मिसाइल SLCM ले जाने की वीक शमता होगी जिसकी रेंड 450 किलोमीटर है इस समय पाकिस्तान पूरी तरह से छीन पर मिरपर है चाहे वो सडक हो, रेल लाइन हो, बांध हो, बिजली हो, विज्यान हो या फिर रक्षा संबंधी उपकरण, हथियार या फिर ट्रेनिंग हो पाकिस्तान की नौसेना के पास 54,100 एक्टिव जवान है इसके अलाबा 5,000 रिजर्व फोर्स है पाकिस्तान के पास इस वक्त 154 जंगी जहाज और 85 एरक्राफ्ट है पाकिस्तानी नौसेना के पास 10 फ्रिगर्ड, 2 डेस्ट्रॉयर्स, 6 कॉर्वेट्स, 5 सबमरीन, 3 मिट गेट सबमरीन, 48 पेट्रोल विसक, 7 फास्ट अटक क्राफ्ट, 54 हाई स्पीड बोट्स है दुनिया में हथियार रखने वाले देशों में पाकिस्तान बहुत पीछे है लेकिन पाकिस्तान शुकी भारत का पडोसी है लहाजा इस देश के पास किसी भी तरह का हथियार भारत के लिए बड़ा खत्रा है चीन रननीदी के तहट अपनी नौसैनिक शम्ता बढ़ा रहा है आलम ये है कि पिछले 10 वर्षों में चीन ने अपने युदबोत की संख्या 200 से बढ़ा कर 355 पहुचाई है चीन आज दुनिया की सबसे बड़ी नौसैनिक शक्ती बन गया है और पाकिस्तान की नौसैना को भी विस्तार दी रहा है इसी के तहट पाकिस्तान को पंडुक भी सौपरा है लेकिन यहां ये बात बहुत ध्यान देने वाली है कि चीन पाकिस्तान को खुद पर निर्फर बना रहा है एक ऐसा देश जिसकी आभाम चीन के हुक्म पर चलने वाली होगी वर्ल्ड बैंक के मताबिक पाकिस्तान ने चीन रूपी अपने दोस्त से 26.6 अरब डॉलर का कर्ज ले रखा है यानि जितना पाकिस्तान का कुल विदेशी मुद्रा भंडार है उसका तीन गोना तो उस पर केवल चीन का ही कर्ज है इस कर्ज को चुकाते चुकाते पाकिस्तान की कमर तोट गई है तो चीन पाकिस्तान को पंडुक भी देकर जो साबित करना चाहता है वो ये कि जमीन पाकिस्तान की होगी, समंदर पाकिस्तान का होगा, बंदरगा पाकिस्तान का होगा, लेकिन चलेगी चीन की पाकिस्तान इस तत्थ से वाकिफ है लेकिन हिंदुस्तान से दुश्मनी निभाने के चक्कर में पाकिस्तान के हुक्मरान मुल्क को बेच डालने से भी गुरेज नहीं करने वाले जो पंडुबी पाकिस्तान को चीन से मिल रही है उसके रख रखाव पर भी करोडों का खर्च आएगा पाकिस्तान ये खर्च कहां से जुटाएगा इसका जवाब श्याबाद शरीप के पास नहीं है सबसे बड़ी खबर गाजा के रफा में अब इसराइल वो कर रहा है जिसकी कलपना अमेरिका तक ने नहीं की थी अब रफा में दोदो हजार किलो के बम गिराए जा रहा है और हालात ऐसे हैं कि सैकडू लाशित दे करके अमेरिका बुरी तरीके से खौफ में है देखे रौन्दिया रफा खौफ में अमेरिका 210 दिन की जंग के बाद ना तो हमास का इसराइल सपाया कर पाया और ना ही हमास इसराइल के सामने डिक पाया है लेकिन इसके बावजूद गाजा पट्टी में अब ऐसा गुरेला और खुनी यद्ध शुरू हो चुका है जिसने अमेरिका तक कुछ जख जोर कर रख दिया हमास के आखरी बटालीन को बुरी तरह से बार्दमे के लिए इसराइल ने डक्शनी गाजा के रफ़ा शहर पर कहर बटाना शुरू कर दिया रफ़ा से आ रहे है रिपोर्ट्स के मुताबए इसराइल ने रफ़ा को हमास का कबरिस्तान बनाना शुरू कर दिया है खबर के मुताबेक 24 गंटे के अंदर इसराइल की आईडिया रफ़ा में 2000 पाउंड के 1800 बम गिराने वाली है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि रफ़ा की 15 लाग की धनी आबादी के बीच इसराइली सेना हमास के ठिकानों पर ताबर तोड हमला करने जा रही है जिसमें 500 पाउंड के 1775 से हमला किया जाएगा इसके साथ ही जमीन से आईडियेप के जवान टैंकों के साथ रफ़ा को चारो तरफ से घेर कर गोली बारी कर रहे है रफ़ा में इसराइल के खुनी हमलों को देखकर अमेरिका का घबरा गया है रफ़ा में इसराइल के खुनी हमलों को देखते हुए सबसे बला सबाल यही, क्या इस्राइल रवाम, हमास के सपाय को लेकर पन्राला क्याबादी पर भीशन हमलेगा जोक हम उता सकता है אני אלכם בזה בכל כוחותי כפי שהחיילים שלנו मौוחדים להגן עלינו בשדה הקרב אנחנו मौוחדים להגן עליהם בשדה המדיני יחד נלכם, ובעזרת השם, יחד ננצח इधर इसराइली सेना हमास के टॉप कमांडर्स को बारना चाहती है लेकिन दिक्कत ये है कि हमास जी ठानिया कतर में छुपा बैठा है जब कि सिंवार, मिस्र से सटे, रवभा की सुरंगों में आबादी वाले इलाके में छुपा बैठा है इसराइल इसलिए बार-बार कह रहा है कि रवभा में हम आपरेशन शुरू कर चुके हैं चार जनवरी दो हजार चौबीस तक इसराइली सेना गाजा में पैंसट हजार टन वमों से हमला कर चुपी है इसराइल के भीशन खौनी हमले में चार सु वर्ट किलोमेटर इलाके में 23 लाक पिलिस्तीनी भसे हुए है इसराइल दिसमबर 2023 तक गाजा पट्टी में 29,000 से ज्यादा बम बरसा चुका है जिसमें गाजा पट्टी में मौजूद 70 पीसद से ज्यादा इमारतें पूरी तरह से तबाह हुचकी कुछ दावों के मताबिक हमास की 80 पीसद सुरंगे इसराइल की भयानक बंबारी में तबाह हुचकी बारा दो हजार पाउंड का बम भाफ बना हमास इसराइली सेना ने 6 मई को दक्षणी गाजा और रफ़ा में भीशन हमले किये थी दावों के मताबिक हमास के 20 वाकों पर इतने बड़े बमों से हमला किया गये क्योंकि लाशे बंब अमाकों में भब बनकर ओगए खबरों के मताबिक इसराइली सेना ने रफ़ा की अल अबरार मस्जिद पर भी हमला किया है जहां हमास के कई कमांडर के छिपे होनी के पुखता जानकारी मिली थी इधर पूरवी रफ़ा में मौझूद लाखों पिलिस्तीनियों को ऐसे नोटिस भीजे गए जिनकी वजह से पूर्वी रफ़ा में कोहरा मचना शुरू हो गया इसराइली सेना ने हवा से इलाखे में पर्चे गिराएं और चैतावनी दिये है कि जल्द से जल्द पूर्वी रफ़ा खाली कर दें क्योंकि यहां पर इसराइली सेना घातक हमे करने जा रखी जब से इसराइल के इस ताजे हमले के बारे में अमेरिका को फनक लगी तब से इसराइल और अमेरिका के बीच तनातनी शुरू हो गई अमेरिका का साफ कहना है कि अगर इसराइल रफ़ा में भारी बमों से हमला करेगा तो हमास के लड़ाकों के साथ साथ हजारों फिलस्टीनी मारे जाएंगे और अगर ऐसा होता है तो अमेरिका को दुनिया के सामने जवाब देना मुश्किल हो जाएगा लेकिन प्रदहन मंतरी नेतन याहू ने साथ कहतिया है कि अब इस्राइली सेनको रफा मेड़िशन हमला करने से धुनिया कि फुन ताकत नहीरो पाइग ואני מברך על כך, שממשל ביידן העביר שלשון שזו עדיין גם עמדתו ואני מבקש להעביר דבר נוסף ישראל היא לא זו שמונעת עסקה, חמאס מונע עסקה ראשותיו הקיצוניות מועדו להביא להפסקת הבנחמה ועשרתו על כנון अब देखना होगा, रफा में इस्राइली हमले को रोपने के लिए हमास के साथ साथ दुनिया क्या कदम उठाती क्योंकि ये तो तैय है कि इस्राइल का भीशन हमला रफा में लाशू का अंबार लगा देगा और चले रुकरते अगली खबर की उर पाकिस्तान में एक बार फिर तक्ता पिलट की हलचल तेज है मार्च महिने में प्रधान मंत्री पत की शपत लेने वाले शेहबाज शरीफ की जगए इमरान खान की वापसी का हल्ला मचा हुआ है इमरान खान की पाटी के नेताओ ने खुलेया मैलान कनफ शरू कर दिया है कि आर्मी चीफ आसी मुनीर और इमरान खान में बड़ी डील हो चुकी है कहा ये जोरा है किस डील में मौलाना डीजल के नाम से कोख्यात फजर रोमान ने एहम करदार निभाया है देखे पाकिस्तान में पल्टी वाजी पावर में लौट रहे हैं नियाजी शावाज के सिर पर मुनीर ने लटका दी पाकिस्तान में तुरुप का पत्ता बने मौलाना डीजल इसलामाबाद का तक्त फिर से डोल रहा है कट पुत्लियों में फिर बदल की तैयारी है कधान मंत्रीपद पर नई ताजपूशी की जबरदस्त हलचल है शावाज शरीफ की विदाई और इमरान खान की सत्ता में वापसी के चर्चे रावल पिंडी से इसलामाबाद तक हिलोरे मार रहे है एलान तो यहां तक हो रहा है कि जेल में बंद इमरान खान ने आर्मी चीफ आसिप मुनीर से बड़ी दील डन की है डील के तहत उन्हें फिर से पपेट पीम की पद्वी मिलेगी यो खिचडी पडोसी मुल्क में पक रही है उसने नवाज शरीफ और उट्टो खांदान का जाइका बिगार दिया है क्योंकि इमरान की जेल से रहाई और पीम की पावर में आना पाकिस्तान में बड़े खतलियाम का सीधा सिगनल है सबसे पहले सुनिए कभी पाकिस्तान के विज्ञान मंत्री रहे फवाद जौधरी क्या कह रहे है और चले फिलाल इस बुलेटिक में इता ही बागी खबरों के लिए आप देखते रहे न्यूज 18 वाजस्तान